UTTAR PRADESH में पुलिस भर्ती परीक्षा में पेपर लीक मामला अब बहुत ज़्यादा बड़े आंदोलन का रूप ले रहा है। जगह-जगह हर मुख्यालय पर, तहसीलों पर जो छात्र हैं वो पहुंच रहे हैं और प्रदर्शन कर रहे हैं सरकार के खिलाफ। मांग ये है कि ये जो पेपर लीक हुआ है इसको सरकार किसी तरह रोके और जो पेपर हुआ उसको फिर से यानी री एग्ज़ाम कराए। मेरे साथ Samajwadi Party के विधायक अतुल प्रधान हैं जो अभी-अभी मेरठ के कलेक्ट्रेट पहुंचे और उन्होंने छात्रों के साथ एक प्रोटेस्ट किया है। प्रधान जी, ये कितना बड़ा मामला है और
ये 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 बहुत बड़ा इशू है। आप समझ सकते हैं कि 50 लाख लोगों ने, बच्चों ने फॉर्म भरा है 5 साल के इंतजार के बाद, जब और डिपार्टमेंटों में वैकेंसियां नहीं हैं, पूर्व में अलग-अलग परीक्षाओं के पेपर आउट होने की सूचनाएं मिलती हैं। इसमें भी टेलीग्राम, कहीं Instagram, कहीं अलग-अलग जगहों पर, प्लेटफॉर्मों पर जो जिस तरह से पेपर लगातार ऐसा लग रहा था कि जैसे सारा का सारा पेपर आउट हुआ है। लोगों को, नौजवान साथियों को कहीं ना कहीं दिमाग में, जिन लोगों ने मेहनत की उनके दिमाग में ये बात है कि ये परीक्षा का पेपर जो है आउट हुआ है। तो जो लोग पढ़े, जिन्होंने मेहनत की, जिन्होंने मशक्क़त की, जिन्होंने सालों तक इंतजार किया, उन लोगों को लगता है नौजवान साथियों को कि उनके अरमान पर पानी फिरा है। हम सरकार से मांग करते हैं कि पारदर्शी तरीके से इस परीक्षा को पुनः कराया जाए और कम से कम सरकार एक काम और करे कि जिस तरीके से वो आधार कार्ड को बनाने का काम कर रही है, UTTAR PRADESH में बेरोजगारों की संख्या को पता करने का काम करे, सार्वजनिक करे वो आंकड़े। और इस समय पर आप अगर देखेंगे तो बेरोजगारी लगातार बढ़ रही है और ऐसे समय पर आशा की किरण के रूप में किसान मजदूर परिवारों के पास ये कांस्टेबल की भर्ती, छोटे व्यवसायी के पास ये कांस्टेबल की भर्ती का सुनहरा अवसर उन्हें लगा था कि आया है, और ऐसे में अब उनको लग रहा है कि उनके अरमानों पर पानी फिर गया।
वजह क्या है कि हर बार जो भी एग्जाम होता है उसका पेपर जरूर लीक हो जाता है, चाहे वो बीएड की परीक्षा क्यों ना हो।
देखिए, ये, ये पूरी की पूरी सरकार हर चीज़ में फेलियर है और ख़ास तौर से नौजवानों के लिए इनके पास कुछ नहीं है और नौजवान इस समय अवसाद से गुजर रहा है। जगह जगह से खबरें आती हैं कि आत्महत्या की खबरें जगह जगह से आपको मिल रही होंगी। मैं फिर कहना चाहता हूं, सरकार अगर नौजवान साथियों को अवसाद से बचाना चाहती है तो उनको सिस्टमेटिक तरीके से काम करना पड़ेगा, परीक्षाएं सही तरीके से कंडक्ट करानी पड़ेंगी। ये प्राइवेट कंपनियों पर जो सब कुछ छोड़ रखा है इससे पीछे हटना पड़ेगा। और जो ये परीक्षा कांस्टेबल की हुई है, इस साठ हज़ार की भर्ती में जो पचास लाख से ज़्यादा लोगों ने फॉर्म भी भरे और सत्तानवे परसेंट लोगों ने परीक्षा में सम्मिलित हुए परीक्षा दी है। सोचिए कितना बड़ा आंकड़ा है कि सौ में से सत्तानवे बच्चे परीक्षा दे रहे थे। ये पहली बार हमने किसी परीक्षा में देखा कि शत प्रतिशत बच्चे फॉर्म भरने वाले परीक्षा में बैठे, और ऐसे में खबर ये आए कि पेपर आउट हो गया तो उनका कैसा मन होगा। पता नहीं कितने नौजवान साथी रोते घूम रहे हैं, परेशानी दिक्कत में है, उनके अरमानों पर पानी फिर रहा है। तो हम सरकार से कहना चाहते हैं कि इसकी सही जांच कराएं जल्द से जल्द, दो दिन तीन दिन के अंदर, और इसकी पुनः परीक्षा कराए सरकार।
मेरा एक और सवाल आपसे ये है कि इधर युवा जो है वो आंदोलनरत है, दूसरी तरफ किसान बैठा हुआ है बॉर्डर पर, उस पर आंसू गैस के गोले छोड़े जा रहे हैं।
हमने, हमने नौजवान साथियों से कहा कि जो इनका नेतृत्व करने वाले लोग हैं वो नेतृत्व करने वाले लोग सुनिश्चित करें कि आंदोलन शांतिपूर्वक हो। हमने उनसे ये भी कहा कि आप अपना समूह बनाइए और सरकार के जितने प्रतिनिधि हैं, चाहे वो सरकार के हैं चाहे विपक्ष के हैं, उनको अपना अपना कहीं कहीं ज्ञापन या किसी भी माध्यम से उनको सूचना दीजिए और फिर इसके बाद शांतिपूर्वक तरीके से इस प्रोटेस्ट को आगे बढ़ाइए। अलग अलग संगठनों से इसमें अपना समर्थन मांगिए। मैंने कहा जैसे बार में आप आए हैं यहाँ कचहरी में, तो बार के अध्यक्ष महामंत्री के पास जाएं, उनका समर्थन इस चीज़ पर लें और समर्थन लेके इस आंदोलन को शांतिपूर्वक तरीके से आगे बढ़ाएं।
और किसानों का आंदोलन,
किसानों का आंदोलन आप जानते हैं, ये सरकार सबके विरोधी है। इन्होंने जाति मजहब में लोगों को बांट दिया। आज इस समय पर नौजवान या किसान मजदूर हर कोई अपने आप को ठगा महसूस कर रहा है, लेकिन टीवी, अखबार, मोबाइल, आपको मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन आजकल जो लोगों की आप भी लोगों से सुनते रहते होंगे मीडिया के बारे में क्या शब्द बोलते हैं। आप विपक्ष की बात कर देते हैं तो इसलिए आपको ज़्यादा लोग जो परेशान दिक्कत वाले हैं आपकी तरफ अट्रैक्ट होते होंगे। तो आज
पगड़ी अगर बांध लिया तो खालिस्तानी हो गया।
नहीं नहीं, वो पता क्या है ना, जैसे किसी जैसे कोई विरोध कर रहा है आपका, किसी नीति का, आपके विचार का, आपकी सोच का, तो सबसे बढ़िया तरीका यही है कि उसको आतंकवादी घोषित कर दो, उसको देशद्रोही घोषित कर दो, उसको ये बता दो कि तुम तो हमारे यहाँ के देश के हो ही नहीं। तो लोगों में जो भावना उस तरह की चली जाती है, उसको फिर जो है लोग कई जगह, अब देखिए कोई कई लोग किसान आंदोलन को ख़राब बता रहे हैं, लेकिन आप बताइए अपने देश में किसान दिल्ली तक नहीं जा सकता। कैसी बाड़बंदी हुई, कैसे कंक्रीट के, ऐसा समझो कि ऐसा बॉर्डर आपके पाकिस्तान हिंदुस्तान के बीच में भी नहीं होगा, चीन की तरफ से भी ऐसा बॉर्डर नहीं होगा, बांग्लादेश की तरफ से भी ऐसा बॉर्डर नहीं होगा, म्यांमार की तरफ से बॉर्डर नहीं होगा, जैसा कि देश के लोगों को दिल्ली जाने से पहले बॉर्डर सात सात लेयर में, कहीं कंक्रीले तार हैं, कहीं आपके किले लगा रखी हैं, कहीं आरसीसी के पिलर बना दिए गए हैं, कहीं पर गड्ढे खोद दिए हैं, कहीं पर बैरिकेडिंग लगा रखी है, वहीं पर अर्धसैनिक बलों का पहरा है। सोच के देखिए कि ये सरकार किधर की तरफ जा रही है और सरकार का इससे बड़ा क्या जीता जागता लेटेस्ट सबूत मिलेगा। चंडीगढ़ के चुनाव में इनके एक अधिकारी ने जीतते हुए को हरवा दिया और हारते को जिता दिया। सुप्रीम कोर्ट ने चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को हम साधुवाद देना चाहते हैं कि उन्होंने कोर्ट में खड़ा होकर उस व्यक्ति ने एक्सेप्ट किया कि हाँ मैंने गलत किया, और पहली बार ऐसा नतीजा सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आया होगा कि जिसको जबरदस्ती इस सरकार ने गलत तरीके से हरवाया था उसको जिताने का काम किया। लेकिन जनता को इस समय ये समझना पड़ेगा कि ये सरकार लोकतंत्र को, संविधान को ख़त्म करने वाली सरकार है। जो भी अपनी बात कहेगा उस पर लांछन, उस पर तमाम तरह की चीज़ें लगाई जाएंगी। लेकिन देश की आज़ादी वाले जो लोग थे, जो आज़ादी का गाना गाने वाले लोग थे, जिन्होंने देश को आज़ाद कराया, वो बहुत लोग ऐसे थे, उन्होंने बात नहीं सोची। ऐसे ही हम सब लोगों को मिलकर काम करना पड़ेगा। लोकतंत्र को जिंदा रखने के लिए विपक्ष को भी जिंदा रखना जरूरी है।
मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है कि एक पार्टी जो कहा करती थी कि हम किसानों के मसीहा पार्टी हैं, वो ऐसे मौके पर जब किसान आंदोलन है, इधर युवा जो है वो आंदोलन कर रहा है, गायब है पूरे सिनेरियो में ही नहीं।
देखिए, मैं मैं उन पर कोई टिप्पणी नहीं करूंगा और मैं इसलिए टिप्पणी नहीं करूंगा कि हम लोग अभी कुछ दिन पहले साथ थे, तो जब हम लोग साथ थे तो मेरा मेरी अपनी ये आ, मन ये कहता है कि किसी को आ, अभी इस बात पर हम लोग गलत, अभी बहुत सारी चीज़ें आएंगी लोकतंत्र में सामने सामने निकल कर आएंगी, जनता अपने आप किसी चीज़ का फैसला करती है। लेकिन मैंने मुझसे पूछा किसी पत्रकार साथी ने कि आप क्या कहेंगे गठबंधन टूटने पर, मैंने सिर्फ इतना कहा कि एक तरफ भाजपा है, भाजपा की विचारधारा है, एक तरफ उसके खिलाफ की विचारधारा है, तो हम भाजपा की और भाजपा की सोच के खिलाफ वाले लोग हैं, तो हम उसके खिलाफ वाले जगह पर रहेंगे।
इन दोनों विचारधाराओं में कहीं ईडी और सीबीआई की भी जगह है।
अच्छा, ईडी सीबीआई की पूरी जगह है। ईडी सीबीआई तो आप बताइए, प्रधानमंत्री जी का वो भाषण सुनिए, कैसा भाषण था अशोक चौहान के लिए कि इन्होंने घर खा लिए, इनके परिवार ने घर खा लिए और उसी को ज्वाइन करा ली भाजपा, और भाजपा ज्वाइन नहीं कराई, पहले दिन Congress छोड़ी, दूसरे दिन भाजपा ज्वाइन करी और तीसरे दिन राज्यसभा भेज दिया अशोक चौहान को। सोचिए, कमलनाथ पर जो आरोप लगाते थे उद्योगपति होने का, बड़ा परिवार होने का, उनको लेने जा रहे हैं वो। सोचिए, जिस आसाम के मुख्यमंत्री को आज उन्होंने मुख्यमंत्री बना रखा है, वो उसके साथ सीबीआई ईडी की दोनों की सिफारिश है और उनकी जांच चल रही है। तो हम कहना चाहते हैं सारी संस्थाओं में बैठे हुए जो लोग हैं लगभग लगभग उन्होंने उन पर जो है अपने लोग बैठा दिए हैं और उनके मन माफिक वो काम कर रहे हैं। तो हमारी जनता से सिर्फ इतना कहना है, जहां हमने सरकार बनाई है वहां विपक्ष को भी जिंदा रखने का काम करें।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो atulpradhan samajwadiparty के नेता, जिन्होंने बताया है कि किस तरीके से युवा और किसान परेशान हैं और आज ज़रूरत है केवल और केवल शांतिपूर्ण आंदोलन की, उसी के जरिए सरकार को दबाया जा सकता है, झुकाया जा सकता है। कैमरा सहयोगी सानू के साथ मैं नरेंद्र, Bharat Samachar, meerut.